Hi friends, welcome to my channel Stock Rider. So friends, stock analysis video में आपका स्वागत है और आज हम बात करेंगे HDFC AMC यानी कि HDFC asset management company limited. इस स्टॉक के बारे में 52 वीक का हाई है 3365, 52 वीक का लो है 2127। क्वांटिटी अभी लाइव मार्केट में ट्रेड हो चुकी है बासठ लाख उन्नीस हज़ार छः सौ चौरानवे। डिलीवरी क्वांटिटी पच्चीस लाख पच्चीस हज़ार सात सौ नवासी, परसेंटेज ऑफ डिलीवरी 40.61। तो एक न्यूज है इस स्टॉक के बारे में, Standard Life to sell 5% stake in HDFC AMC through block deal for 411 million dollar. तो HDFC लाइफ ने 5% स्टेक सेल कर दिया है HDFC AMC का। ये न्यूज आप जाके लाइव मिंट डॉट कॉम पर पढ़ सकते हैं। कंपनी की मार्केट कैप है पैंसठ हज़ार पाँच सौ अड़तीस करोड़ की, डेट है zero, pledge percentage zero. Share holding pattern की बात करेंगे, लास्ट थ्री क्वार्टर में प्रमोटर्स की 73.92 से 73.88 थोड़ी सी कम हुई है। एफ I eyes की 9.11 से 9.14 बढ़ी है। डी I eyes की 5.63 से 6.57 बढ़ी है। पब्लिक की 11.34 से 10.41 यहाँ पे कम हो गई है। ये है इस स्टॉक का वनडे का चार्ट। वनडे के चार्ट में आरएसआई चल रही है 32 और ये है वीकली चार्ट। वीकली चार्ट में आरएसआई चल रही है 47। कुल मिला के अभी स्टॉक ओवरसोल्ड जोन में गया नहीं है, अभी भी पॉजिटिविटी बाइंग है इस स्टॉक के अंदर। वनडे के चार्ट में अगर ये कैंडल देख रहे होगे आज की, सेलिंग प्रेशर है ही नहीं इतना, क्योंकि बायर्स इसको लेके जा रहे हैं ऊपर। कुछ दिन पहले मैंने HDFC AMC की वीडियो बनाई थी, आई बटन में उस वीडियो का लिंक डाल दूंगा मैं, आप जाके एक बार रेफरेंस के लिए उस वीडियो को जरूर देखिएगा। 3300 का टारगेट दिया था मैंने, 3300 के टारगेट अचीव भी हुआ और समवेयर यहाँ पे 2900 के आसपास में मैं इस स्टॉक को देते हुए आ रहा था टेलीग्राम मेंबर्स को, बाय कर लीजिए, बाय कर लीजिए, 3300 जाएगा ही जाएगा। 3300 के ऊपर भी गया। उसके बाद से हम लोग 3300 का टारगेट डन होते ही हम लोग एग्जिट कर चुके थे इस स्टॉक के अंदर। उसके बाद से स्टॉक नीचे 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 और आज इसने जो लो लगा दिया वो 2872 के आसपास में। तो अभी इस स्टॉक में क्या करना चाहिए, जो लोग लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से इस स्टॉक को देख रहे हैं वो प्लीज़ होल्ड करके रखिए। बहुत बेकार कंपनी नहीं है, HDFC AMC है, आप सबको पता है। भागेगा तो कितनी तेज भागेगा, और गलती से भी आप इस स्टॉक में लॉस बुक मत कर लेना। अभी ये स्टॉक 2923 के आसपास में लाइव मार्केट में ट्रेड कर रहा है। ये स्टॉक और कितना गिर सकता है, तो नीचे के सपोर्ट इस स्टॉक के 2820, 2710। मुझे लगता नहीं है ये इतना नीचे आ पाएगा। स्टॉक मार्केट है, मार्केट is supreme, आ भी सकता है। जो लोग इस स्टॉक में अभी फ्रेश इन्वेस्टमेंट देख रहे हैं, करंट मार्केट प्राइस पे भी धीरे धीरे छोटी छोटी क्वांटिटीज ऐड करते रहिए। ये स्टॉक आपको अच्छे रिटर्न भी दे देगा। थ्री टू फाइव परसेंट की बात नहीं करूंगा। अगर आपने इस स्टॉक को अच्छे से होल्ड कर लिया, हो सकता है 3350 का लेवल भी ब्रेक करके 3800 तक चला जाए। ये मैं एनालिसिस के हिसाब से बता रहा हूँ आपको, ध्यान रखना 3800 के आसपास भी चला जाए। लेकिन अभी इस स्टॉक में इतना सेलिंग प्रेशर इतना है नहीं कि ये स्टॉक और ज़्यादा नीचे जा सकता है। लेकिन नीचे के सपोर्ट मैंने आपको बता दिए हैं, बल्क में बाइंग मत करना, धीरे धीरे छोटी छोटी क्वांटिटीज ऐड करते रहिए। ऊपर के तो टारगेट ही टारगेट है, तीन हज़ार, इकतीस सौ, बत्तीस सौ, तैंतीस सौ, अड़तीस सौ तक भी जाएगा, जाएगा अड़तीस सौ तक भी। फिर से वीडियो बना दूंगा कि हाँ अड़तीस सौ तक गया था। और इस वीडियो को फिर से आई बटन में ऐड कर दूंगा। अड़तीस सौ भी जाने का दम है इस स्टॉक के अंदर। बाय करना नहीं करना है वो आप पे डिपेंड है, आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सो ये थी इस स्टॉक की बेस्ट एनालिसिस। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कोई क्वेरी क्वेश्चन है वीडियो के कमेंट बॉक्स में पोस्ट कर सकते हैं, जल्द से जल्द रिप्लाई कर दूंगा। So thank you friends, thanks a lot, bye bye for now.